फ़ोन को recharge karne ke baad bhi आपका फ़ोन में net nahi chal raha hai तो दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप इस video को लास्ट तक देखिएगा और दोस्तों अच्छे से समझिएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, आपको जाना अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में दोस्तों जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा SIM card and mobile network का। आपको SIM card and mobile network का ये ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका डाटा कार्ड, अगर आपका मोबाइल फ़ोन में दो सिम कार्ड है तो दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम होता है, जिस मोबाइल फ़ोन में आपने रिचार्ज कराया है, जिस सिम कार्ड को आपने रिचार्ज करवाया है, आपको सिंपली उस सिम कार्ड पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे मेरा यहाँ पे टू पे क्लिक हो रखा है, लेकिन मेरा रिचार्ज है सिम वन में, तो मुझे यहाँ पे वन पे क्लिक करना होगा, वन पे दबाना होगा, तब जाकर ये डेटा, डेटा कार्ड वहाँ पे सेलेक्ट होगा और फिर नेट चलेगा। तो मैं यहाँ पे वन पे क्लिक कर देता हूँ। आपका भी दोस्तों जिस सिम कार्ड रिचार्ज है, जो सिम कार्ड आपने रिचार्ज करवाया उस पर आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपका नेट चलने लगेगा। और दोस्तों दूसरा भी एक सेटिंग है, आप इस चीज़ को डायरेक्ट वहाँ से आप कर सकते हैं। आपको सिंपली होम बटन पे जाना है, आपको बीच पे क्लिक करना है, आपको दोस्तों ऊपर से नीचे करना है नेविगेशन बार को। आपको नीचे करेंगे दोस्तों यहाँ पे जो आप जहाँ पे आप data on करते हैं वहाँ के नीचे आपको एक सिम कार्ड का नाम दिखेगा, आपको वहाँ पे क्लिक करना है। वहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आपका जितने भी सिम कार्ड मोबाइल में है दो आपको दिख जाएगा, और जिस सिम कार्ड आपका रिचार्ज है, जो सिम कार्ड आपने रिचार्ज करवाया आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों डन पे क्लिक कर देना है, नीचे आपका नेट चलने लगेगा फ़ोन में। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड दोस्तों thank you, फिर मिलता है आपको अगले वीडियो में।